अज़ीज़ तुलबा अस्सलाम वालेकुम। हम इन्कास नूर सबक का मुताला कर रहे हैं, जिसमें आज हम कुर्रवी आईनों की किस्मों के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। पहला है मकर आईना और दूसरा है मुहद्दिब आईना। ये कुर्रवी आईनों की दो किस्में हैं। सबसे पहले हम मकर आईना देखते हैं। अगर कुर्रवी आईने के अंदरूनी सतह को मुजल्ला कर दिया जाए तो इसे मकर आईना कहते हैं। इसमें नूर की शुआ अंदरूनी सतह से मुनक्किस होती है। दूसरा है मुहद्दिब आईना। अगर कुर्रवी आईने की बैरूनी सतह को मुजल्ला कर दिया जाए तो इसे मुहद्दिब आईना कहते हैं। इसमें नूर की शुआएँ बैरूनी सतह से मुनक्किस होती हैं। मकर आईने को शुआओं को समेटने वाला आईना कहते हैं। नूर की शुआएँ जो महवर ख़ास के मुतवाज़ी हो, मुनक्किस होने के बाद एक नुक्ते पर सिमटी दिखाई देती हैं। मकर आईने में अक्स का छोटा या बड़ा होना जिस्म से फासले पर मुनहसिर होता है। मुहद्दिब आईने से मुनक्किस होने वाली शुआएँ एक दूसरे की मुतवाज़ी होती हैं, लेकिन आईने के पीछे यकजा होती हुई महसूस होती है। नूर की शुआएँ जो महवर ख़ास के मुतवाज़ी हो, मुहद्दिब आईने से मुनक्किस होने के बाद फैलती हुई दिखाई देती है, इसलिए ये आईना शुआओं को फैलाने वाला आईना कहलाता है। अब हम नूर का फैलना और सिमटना देखते हैं। जब नूर की शुआएँ मुनक्किस होकर एक नुक्ते पर मिलती है, इसे नूर का सिमटना कहते हैं। दांत, कान और आँख के डॉक्टर मुआयना करने के लिए इन शुआओं का इस्तेमाल करते हैं। जब एक ही नुक्ते मंबे से निकलने वाली नूर की शुआएँ एक दूसरे से दूर जाती है तो इसे नूर का फैलना कहते हैं। इसका इस्तेमाल स्ट्रीट लाइट, टेबल लैंप वगैरह में किया जाता है। अगला है हमारा हकीकी अक्स और मजाजी अक्स। किसी भी जिस्म से आने वाली नूर की शुआ हमारी आँख में दाखिल होती है तो वो जिस्म हमें दिखाई देता है, क्योंकि आँख के अदसे की मदद से नूर की शुआएँ फैल जाती है और जिस्म का अक्स पर्दे शबकिया पर तैयार होता है। इस तरह नूर का शुआओं का एक नुक्ते से फैल कर तैयार होने वाला अक्स हकीकी होता है। ये हकीकी अक्स पर्दे पर हासिल किया जा सकता है।
वो अक्स जो मुस्तैह आईने से हासिल होता है मजाज़ी अक्स कहलाता है।